परिचाए आज भौतिकी के शिक्षक प्रयोक शाला में छात्रों के सामने हमें एक प्रयोक करने जा रहे हैं। उन्होंने एक छोटा खुपारा लिया और इसे निर्वात चार में रख दिया। फिर उन्होंने वैक्यूम पंप का स्विच चालू कर दिया। अचाना कुपारा फैलने लगा। उनके द्वारा पंप का स्विच बंद कर देने के कुछ देर बाद कुपारा अपनी मूल अवस्था में आ गया। एक छात्र ने कोथुहूल वश पूछा। श्रीमान जी क्या आप कृपिया बताएंगे कि ये प्रक्रम कैसे कारे करता है। आहां निश्चित रूप से वरूं। ये अणुगती सिध्धान्त का एक उधारन है। जब निर्वात को ओन किया जाता है तो गुबारे पर लगने वाला दाप घट जाता है। और निर्वात जार पूरा भड़ जाने तक खुबारा फैलता है। और जब वायू वापस जार में आती है तो दाब पुनह लगता है। और खुबारा अपने मूल आयतन में वापस आ जाता है। ये दाब तथा आयतन के बीच एक अप्रत्यक्ष संबंद दिखाता है। तो चात्रो हम आज अनुगती सिध्धांद के बारे में और अधिक जहनकारी प्राप्त करेंगे। उद्देशे। इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। अनुगती सिध्धांद को परिभाशित करना। द्रवी की आनवीक प्रकृती की व्याख्या करना। गैसों के विवहार को समझना। बॉयल के नियम तथा चाल्स के नियम को परिभाशित करना। आधर्श गैस के अनुगती सिध्धांद को जानना। आदर्श गैस के ताप की गणना करना, ताप की अनुगतिक व्याख्या करना, मैक्स्वेल बंटन फलन को समझना, उर्जा सम्विभाजन के नियम को परिभाशित करना, विशेष्ट उश्मा धारिता की गणना करना, माध्य मुक्दपथ तथा ब्रावनी गती को परिभाशित करना परिभाशा अनुगती सिध्धांथ उन्नीस्वी शताबदी में मैक्सवेल, बोल्टजमान तथा अन्ने द्वारा विक्सित किया गया अनुगती सिध्धांथ इस विचार के आधार पर गैसों के वैवाहर की व्याक्या करता है कि गैसें तेजी से गती करने वाले परमाणों या अनुगों से बनी होती हैं ये संबव है कि अंतर परमाणविक बल जो लगू परास के बल होते हैं और ठोसों तथा द्रवों के लिए मैदपून होते हैं वे गैसों के लिए उपक्षित किये जा सकते हैं द्रव की आन्विक प्रकृती किसी गैस में सभी अणूं सद्रिश होते हैं लेकिन वे अन्य गैसों के अणूं से भिन्न होते हैं किसी गैस के अणूं आदर्श प्रत्यास्त गोलों की तरहा वहवाहर करते हैं और अणूं के बीच की दूरियों की तुल्ना में बहुत छोटे आकार के होते हैं सभी अडूं सदैव याद्रिच गती करते हैं और सभी दिशाओं में उनके वेक शूरने से लेकर अनंद तक होते हैं। अपनी गतियों के दौरान अडूं एक दूसरे से तथा पात्र की दिवारों से भी संघट करते हैं। ये सभी संघट आदर्श रूप से तत्यास्त होते हैं। संघट के दौरान को छोड़ कर अणूं एक दूसरे पर कोई बल नहीं लगाते। दो संघटों के बीच अनूं सदैव एक सीधी रेखा में गमन करते हैं। और दो क्रमिक संघटों के बीच चली कई दूरी माध्य मुक्तपत कहलाती है। गैसों का वैवहार सभी गैसें गर्म करने पर फैलती हैं। जहां तक आयतन में परिवर्तन का संबंध है, ठोसों तथा द्रवों पर दाप का प्रभाव नगर्ने होता है। लेकिन गैसों को आसानी से संपीडित किया जा सकता है। वेस्थिर दाप पर भी आयतन में प्रसारित होती हैं, यदि दाप को गिरने दिया जाए। इसलिए गैस का आयतन ना किवल ताप पर बलकि इस पर लगने वाले ताप पर भी निर्भर करता है। बॉयल का नियम बॉयल के नियम के अनुसार ताप नियतांक रखने पर गैस के किसी दिये गए द्रविमान कदाप उसके आयतन के विर्थ क्रमानुपाती होता है। के दाब है और वी आयतन है। ये इसका अनुसरा करता है कि यदि tax का आयतन घटाकर आधा कर दिया जाए तो इसका दाब दूग न हो जाएगा। नियतांक दाब पर गैस की उर्जा का नियतांक मान होता है और जब तक दाब नियतांक बना रहता है तब तक गैस के प्रसार या संकुजन के साथ ये उड़ा बढ़ती या घटती नहीं है बॉयल के नियम का पूर्टा पालन करने वाली गैस आदर्श गैस कहलाती है बॉयल के नियम को इस तरह से कहा जा सकता है कि नियतांक ताप पर गैस का घरत्व इसके दाप से संगत रूप में बढ़ता है पी बटे रूप नियतांक चाज का नियम चाज के नियम के नुसार किसी गैस का आयतन प्रतेक एक डिगरी सेल्सियस दाप पर परिवर्थन के लिए 0 डिगरी सेल्सियस पर इसके आयतन के गामा यानि पी परिवर्थित होता है यदिदाब इस्थिर रखा गया हो वी बराबर वी नौट गुणे एक प्लस गामा पी थीटा जहां वी थीटा डिगरी सेल्सियस पर आयतन है तथा वी नौट जीरो डिगरी सेल्सियस पर आयतन है उप्रोक्त संबंथ को निम्न प्रकार से लिखा जा सकता है वी पराबर वी नौट गुने एक प्लस थीटा बटे दो सोती हत्त समीकरण के अनुसार आयतन तथा ताप के बीच ग्राफ एक सीधी रेखा होता है ताप के पूरे परास में आदर्श गैस इस समीकरण का पालंग करती है वास्तवी गैसें केवल उच्च ताप पर ही इस समीकरण का पालंग करती है ताप मान घटाए जाने पर ये समीकरण से विचलिध होने लगती है आदर्श गैस का अनुगती सिध्धान्थ गैस में बड़ी संख्या में एक जैसे अनुग होते हैं जो छोटे, गोलिये, उदासीन तथा आदर्श प्रत्यास्त होते हैं और अनुग कहलाते हैं गैस में अनुग सभी संभव चालों के साथ सभी संभव दिशाओं में गती करते हैं अनुग द्वारा घेरा जाने वाला इस्थान गैस के आयतन की अपेक्षा नगरने होता है अनुग के बीच कोई आकर्शन बल नहीं होता अनुग के बीच तथा पात्र की दिवारों के साथ संभव, पूर्ट्या, प्रत्यास्त होते हैं अनुग द्वारा संभव के बीच व्यतीत किये गए समय की तुल्ला में संघट्टी की अवधी बहुत कम होती है आणविंग गती पर गुर्द्व का कदाचित ही कोई प्रभाव पड़ता है क्यूंकि उनका द्रवेमान बहुत छोटा होता है और चाल बहुत अधिक रहती है आदश गैस का दाप पादर की दिवारों के साथ अणवों के संघट्टी के कारण गैसे दाप लगाती है आईए M द्रवेमान वाले अणवों की N संख्या वाली एक आदर्श गैस पर विचार करें जो भुजाओं LX, LY, LZ वाले एक आयता कार बॉक्स में भरी है गतिज उर्जा प्रती एकाई आयतन निम्न द्वारा व्यक्त है E बराबर एक बटे दो रो, V, RMS, वर्ग गैस का दाप निम्न द्वारा व्यक्त है P बराबर दो बटे तीन ओफ E इसलिए गैस का दाब इसकी गतिज उर्जा प्रती इकाई आयतन के दो तिहाई के बराबर होता है ताब की अनुगतिक व्याख्या एक अनुगी आउसत गतिज उर्जा इ निम्ड़ द्वारा व्यक्त है इ बराबर एम बटे एन बराबर तीन आर टी बटे दो एन बराबर तीन के टी बटे दो जहां के वोल्टेज मेन नियतांग है इसलिए अनुगी आउसत गतिजूर्जा गैस की प्रकृती पर या अनुगी द्रवेमान पर निर्भर दही होती इसकार्थ है कि समान तापमान पर विभिन गैसों की कुल गतिजूर्जा समान होती है और प्रती अनुग आउसत गतिजूर्जा समान होती है ये केवल गैस के निर्पेक्ष ताप पर निर्भर करता है तापान को गैस के अणों की वासत गतिज उर्जा की माप के रूप में इसपश्ट किया जा सकता है उधारण आएए एक आदर्श गैस के अणोंगति सिध्धान्थ का उधारण देखें आदर्श गैस समिकरन पी वी बराबर हार्टी का उप्योग करके सार्वत्रिक गैस नियतां के मान की गढ़ना करें आएए इसका हल देखें कि हमारे पास है वी बराबर बाईस हजार चार सो गुड़ें दस की घात माइनस सिक्स एम घन अब हम मानों को रखते हुए आर के मान की गढ़ना करते हैं आर बराबर पी वी बटे टी बराबर दो कैलोरी मोल की घात माइनस एक के की घात माइनस एक यदि वी बराबर बाईस दशमलाव चार लीटा पी बराबर एक वायो मंडल टी बराबर दो सो तिहत्तर के आर बराबर शूने दशमलाव चूने आठ दो परमाणू लीटर मोल की घात माइनस एक के की घात माइनस एक अता सार्वत्रिक गैस नियतांक कमान शूने दशमलाव शूने आठ दो परमाणू लीटर मोल की घात माइनस एक के की घात माइनस एक है मैक्सवेल बंटन फलन गैस के दिये गए द्रवेमान में सभी अड़ूं के वेग समान नहीं होते चाहे स्थूल प्राचल जैसे की दाब, आयतन और ताप नियत हों संघट्टे अड़ूं की दिशा और गती परिवर्थित कर देते हैं, हाला कि सामय अवस्था में चालों का वितरण नियत रहता है बहुत से पिंडों के बने निकायों के वैवहार का अध्यान करते समय वितरण बहुत महत्पून होते हैं आणविक चालों का वितरण V तथा V प्लस DV चालों के बीच अणवों की संख्या बताता है V तथा V प्लस DV चालों के साथ अणवों का अंश पट्टी के खित्रफल के बराबर होता है ओर्जा के समविभाजन का नियम उर्जा समविभाजन के नियम के नुसार ताप ये सामयावस्था में किसी गतिशील निकाई के लिए गुल उर्जा सभी 30 कोटियों में समान रूप से बंटित होती है और प्रतिक अणों से प्रति 30 कोटि संबध उर्जा एक पटे दो केटी होती है जहां K बराबर voltage man नियतांक, T बराबर निकाय का निर्पेक्ष ताप, निकाय की सौतंत्रता की कोटी, इसे सौतंत्र निर्देशांकों की संख्या के रूप में परिभाशित किया जाता है, जो प्रणाली की स्थिती या विनियास स्पष्ट करने के लिए आवशक होते हैं। निम्न रूप में व्यक्त है। निर्देशांक दाब तथा ताप पर किसी दी गई गैस के एक अणू की कुल औसद गति जूरजा, इसकी सभी स्वातंत्रत्य कोटीों के बीच समान रूप से बंटित होती है। और प्रती स्वातंत्रतय कोटी प्रती अणू औसद गति जूरजा एक बटे दू कीटी होती है। जहां टी पराबर गैस का ताप पान है। विशिष्ट उश्मा धारिता विशिष्ट उश्मा धारिता को नियतांक दाप पर किसी गैस की विशिष्ट उश्मा के नियतांक आयतन पर गैस की विशिष्ट उश्मा से अनुपात के रूप में परिभाशित किया जाता है इसका मान गैस की परमाणुकता को प्रदशित करता है एक परमाणूं गैसें, टी तापमान तथा पी ताप पर एक आधर्श एक परमाणूं गैस के एक मोल पर विचार करें एक एक परमाणूं गैस के लिए स्वातंत्रतै कोटी की संख्या तीन होती है उर्जा समविभाजन के नियम के नुसार परती अणूं परती स्वातंत्रतै कोटी औसद गति चूर्जा बराबर एक पटे दो केटी गैस के एक मोल की औसद गति चूर्जा बराबर केटी गुणे N जहां N बराबर आवो गादरो संख्या है अता U बराबर 3 बटे 2RT, जहां U गैस के एक मोल का केई है, DU बटे DT बराबर CV, CV बराबर 3 बटे 2R, लेकिन CP बराबर CV प्लास R, हम पाते हैं कि CP बराबर 5 बटे 2R, अता CP बटे CV बराबर 5 बटे 3, दुई परमाणुग गैसें, दुई परमाणुग गैस के लिए स्वातंद्रतय कोटी की संख्या 5 है, CP बटे CV बराबर 9 बटे 7, बहु परमाणुग गैसें, इसमें 3 इस्थानांद्रिये और 3 गूंडी स्वातंद्रतय कोटियां होती हैं, CP बटे CV बराबर 4 प्लस F बटे 3 प्लस F, CP बटे CV बराबर R, किसी भी आदर्श गैस के लिए सत्य है, चाहे वो एक परमाणुख, दुई परमाणुख या बहु परमाणुख हो। माधे मुक्द पत्थ किसी गैस के अणूं सतत, तौरित या यादरिचिक गधी की अवस्था में रहते हैं। इनमें परस पर आदर्श प्रत्यास्त संघट होते हैं। संघटों के अत्रिक्त अणूं एक दूसरे पर कोई बल नहीं आरूपित करते। इसलिए दो क्रमिक संघटों के बीच चली गई तूरी नियतांक वेक के साथ एक सीधी रेखा होती है। एकल गैस अणूं का पत्थ विभेन लंबाईयों वाले छोटे छोटे तेड़े मेडे पत्थों की एक श्रिंखला से बनता है। ये पत्थ मुक्दपत कहलाते हैं तथा इनके माध्धे मुक्दपत कहलाते हैं। लेमला बराबर केटी बटे रूट दो पाई सिग्मा वर्ग पी जहां सिग्मा बराबर अणू का व्यास है। प बराबर गैस का ताप है। टी बराबर गैस का ताप है। के पराबर वोल्टरज मैन नियतांख है। जल या वायू या किसी अन्य तरल में निलंबित सूक्ष्म दर्शिये आकार के कड़ों की सतत टेड़ी मेड़ी या दृच्छ गती ब्राउनी गती होती है। ये परिखटना रॉबर्ट ब्राउन द्वारा खोजी गए थी, तथा ये अनुगती सिध्धान्त के अधार पर स्पच्ट की जाती है। ब्राउनी गती बढ़ जाती है जब निलंबित कण का आकार अधिक छोटा हो। माध्यम का तापमान बढ़ा दिया जाए। माध्यम की शानता कम हो। माध्यम का घनत्व कम हो। क्या आप चानते हैं? आधोनिक उश्मा गतीकी के विकास के पूर्व ये विचार था कि उश्मा एक तरल है और इसलिए इसे कैलारिक कहा गया। पिंड इस्तरल की एक निश्चित मात्रा धारन करने में समर्थ माने गए। इसलिए हम उश्मा धारिता शब्द का उप्योग करते हैं। जिसे जौसेफ ब्लैक द्वारा सद्रा सो पचास के दशक में पहली बार खोजा और नामकरन किया गया। प्रतेक अणू अपने निकटवर्ती अडवों पर एक आकर्शन बल लगाता है, जो अंत्रा अणूक बल कहलाता है। मध्य युक्त पत की अवधारना अठारा सो अठावन में प्रस्तुत की गई। जर्मन भौतिक विद रुडॉल्फ क्लॉसियस ने इसे आणूविक गती होने पर गैसीय पिंडों के प्रथक अड़ों द्वारा चले गए पतों की माध्य लंबाई के रूप में परिभाशित किया। सारांश आईए हमने जो कुछ तीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं। अड़ों गती सिध्धांद इस विचार के आधार पर गैसों के वैवहार की व्याख्या करता है कि गैसें तेजी से गती करने वाले परमाड़ों या अड़ों से बनी होती हैं। गैस का आयतन ना केवल ताप पर बलकि इस पर लगने वाले दाप पर भी निर्भर होता है। बॉयल के नियम के नुसार ताप नियत रखने पर गैस के किसी दिये गए द्रवेमान का दाप उसके आयतन के वित क्रमानूपाती होता है। चार्ल्स के नियम के नुसार किसी गैस का आयतन प्रतिक एक डिग्री सेल्सियस ताप परिवर्तन के लिए शूने डिग्री सेल्सियस पर इसके आयतन के गामा पी पर परिवर्तित होता है। यदि दाब इस्थिर रखा गया हो तो गैस कदाब इसकी गतिज उठ्जा प्रति एकाई आयतन के दो तिहाई के बराबर होता है। आढ़ूं की आउसत गतिज उठ्जा गैस की प्रकृति पर या अणूं के द्रवेमान पर निर्भर नहीं होती। ये केवल गैस के निर्पेक्ष ताप पर निर्भर करता है। जल या वायू या किसी अन्य तरल में निलंबित सूक्ष्मदर्शिये आकार के कड़ों की सतत टेड़ी मेड़ी या द्रिचिक गदी ब्राउनी गदी हो दी है। विशिष्ट उश्मा धारिता को नियतांग दाप पर किसी गैस की विशिष्ट उश्मा के नियतांग कायतन पर गैस की विशिष्ट उश्मा से अनुपात के रूप में परिभाशित किया जाता है।